तो इधर ब्रेड रखे हुए थे तीन तो मैं सोची क्या बनाऊँ इसका तो मैं फिर गुलाब जामुन बनाई थी तो उसका चाशनी बच गया था तो मैं सोची चलिए मैं ना इसका भी यूज़ कर लेती हूँ। तो इसको ना करेंगे क्या, ये वाइट ब्रेड को कट कर लेते हैं ऐसे, जैसे मैं कट कर रही हूँ ना ऐसे आप कट कर सकते हो या आप पूरा सैगा भी कर सकते हो, मतलब पूरा जो ब्रेड है, बट मैं ऐसे कट कर ली हूँ। अब इनको ना हम फ्राई कर लेंगे, तो डीप फ्राई कर रही हूँ, आप सेलो फ्राई भी कर सकते हो घी से। ये इधर मैं तेल ले ली हूँ और थोड़ा सा घी डाल दी थी, तो इसे गर्म कर लेंगे और इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे गोल्डन कलर का डार्क होने तक। इधर डार्क कलर का होने तक आपको फ्राई करना है। इससे क्या होगा कि आपको ब्रेड है ना जो वो अच्छा क्रिस्पी होने वाला है। तो ये देखिए अभी इसको और डार्क कर लेंगे हम, और थोड़ा सा डार्क होने के बाद इनको हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए डार्क हो गया है, अब इसको निकाल लेते हैं। तो सारे ब्रेड हम ऐसे ही सेंक लेंगे, मतलब फ्राई कर लेंगे। अब इधर हमारी जो चाशनी थी ना वो भी बच गई थी, तो बस उस चाशनी में हम डाल देते हैं। और आपको ना ज़्यादा देर के लिए नहीं डालना है, वरना सौगी हो जाएगा ब्रेड जो है। तो आपको ना ऐसे डाल के और पलट पलट के बस एक दो बार पलटना है और निकाल लेना है। तो ये देखिए सारे हम ऐसे ब्रेड को पलट पलट के चाशनी में कर लेंगे, जिससे दोनों साइड से अच्छे से चाशनी थोड़ा हो जाए, सोख ले। और बस निकाल लेंगे हम, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं रखेंगे वरना बहुत ही जल्दी से ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये आप ना झटपट से बना सकते हो, सिर्फ पाँच मिनट में ये बन जाता है हमारा ब्रेड का डेजर्ट। कोई भी आए अगर तो उसको भी आप खिला सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये, बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा। तो बस हम निकाल के और ऐसे सेट कर लेते हैं। बस ऊपर से हम डाल देंगे इसमें नारियल का पाउडर और ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। तो बस हमारा जो स्वीट रेसिपी है वो रेडी हो गई है। तो आप ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगा। और वीडियो अच्छा लगे ना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। मेरे चैनल में आप ज़रूर देखना, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बहुत ही इजी इजी रेसिपी मिल जाएंगी, स्वीट वाली भी और मतलब सब्जी वगैरह भी। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा हमारा ब्रेड का जो स्वीट रेसिपी है वो रेडी है। तो I hope video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब।